365 सवाल जिनके जवाब आपको जगाएं सवाल विश्व की सबसे बड़ी शक्ति क्या है और वह हमारे जीवन में कैसे कार्य करती है इन्सान के जीवन में गुरु का महत्व क्या है जाने इश्वर के कार्य करने का तरीखा और विश्वास बीज रहस्य एक इंसान ने रात में सपना देखा और सपने में एक चहरा देखा और वह चहरा उसे बहुत पसंद आ गया सुबह उठकर उसने कहा कि मैं उस चहरे से मिलूँगा ही बिना उस इंसान के में जी नहीं सकता क्योंकि वह चहरा इतना पसंद आया वह आशिक हो गया वह ढूनने निकला कि वही चहरा कहीं तो मिल जाएगा वहर गाँ वहर नगर गया सभी चहरों को देखा मगर वह चहरा नहीं मिला लोगों से पूछा लोगों से पूछा कि इस इस तरह का चहरा तुमने देखा है लोगों को वो शब्दों में नहीं बता पाया उस वक्त आइने भी नहीं हुआ करते थे जिस समय की बात बताई जा रही है उस वक्त आइने दरपन नहीं हुआ करते थे और वो इंसान ने अपना चहरा कभी देखा नहीं था ना ये कोई कैमेरा थी कि किसी ने फोटो निकाल कर दिखाया होता तो ढूंदा रहा अंत में गाओं एक पहाड़ी की नीचे गाओं था वहाँ पहुचा लोगों ने कहा हम तो ऐसे चहरे को नहीं जानते मर पहाड़ी पर एक गुरूजी रहते हैं तुम उनके पास जाओ अगर टिक पाओगे उदर तो जान जाओगे गाओवालों ने बताया पहले भी ऐसे लोग आये है वहाँ कोई टिक नहीं पाता मर जो टिक पाता है वो बहुत खुश होकर आता है उस इंसान ने कहा नहीं मैं जानकर ही रहूँगा मुझे इतनी प्यास है उस चहरे को जानने की मैं जानकर ही रहूँगा हर मुसीबत का सामना कर लोगा जानकर रहूँगा वो उस पहाड़ी पर गया गुरू जी से मिला गुरू जी ने बताया कि इस तरह के कारिया करने होंगे इस तरह की सेवा करने होगी इस तरह के पत्थर उठाकर कुछ बनाना होगा कुछ पत्थर गिसने होंगे अलग-अलग तरह के पत्थर है पहाड़ पर तो उसने कहा मैं सब करने को राजी हूँ हर तरह का कारे, हर तरह की सीवा करने को तयार हूँ काफी समय तक वहां रहा गुरूजी ने अंत में जो काम दिया वह था एक पत्थर उसको गिसने का काम दिया इसको गिसते रहो बाकी कारे खतम हुए नहीं कि पत्थर लेकर गिस्ते रहो अब वो उस पत्थर को गिस्ते रहता है चमगाते रहता है और दिखाता है गुरुजी को शाम में आप कैसा लगता है नहीं थोड़ा और गिसना होगा कल फिर और काम पर लग जाना बाकी कारिये खतम करके फिर पत्थर गिस्ता है कई दिन हो जाते मन में तो आता है क्या कर रहा हूँ क्यों आया हूं कह यही करने आया हूं मन दो कहता था भागो जाओ अपने घर मगर फिर वो प्यास थी वो चहरा बीच-बीच में सामने आता था उस चेहरे को तो जान नहीं है गुरुजी से बीच में कभी सवाल पूछे कि पत्थर गिसने से क्या होगा पत्थर गिसने से सत्य का क्या संबंध गुरुजी ने कि वापस पूछा तो निकाल दिये जाओगे इसलिए मजबूरी में उस पत्थर को गिसता रहा और एक दिन क्या हुआ वो पत्थर गिसकर इतना चमकने लगा जैसे आइना बन गया पत्थर आइना बन गया उसे ये बात मालम नहीं थी अचानलक उसमें अपना चेहरा दिखने लगा आरे वही तो चेहरा है वही चेहरा बहुत खुश होके नास्ते हुए आ गया रहा मुझे पत्थर में मिल गया वही चेहरा पत्थर में मिल गया गुरूजी ने कहा कोई और नहीं मिला कोई और नहीं मिल गया ये तुमारा ही चेहरा है एक कहानी थी पृतिक की के अपने चहरे की तलाश में मगर यहां बात चल रही है बाहर के चहरे की नहीं बाहर का चहरा तो शरीर को मिला है आपको जो चहरा मिला है वह है आपका असली रूप उस रूप को जानने के लिए ही लोग सत्य जानना चाहते है उस चहरे को कैसे जाने कैसे समझाएं इसलिए बाहर के चहरे की एनलोजी लेकर उधारन लेकर आपको समझाया गया कि अपने आप पर ही जब लोटा अपने चहरे पर ही जब वो लोटा तब उसने सत्य जाना जब तक बाहर डूण रहा था सत्य नहीं जाना हमारे अंदर ही सत्य है और उस सत्य को जानने के लिए कोई इशारा करे चीज हमारे पास है ही इसलिए सत्य शिर्वन से वह प्राप्त हो सकती है सिर्व कोई आकर बताए कि ये जीवन है यह तुम हो यह नियम है इन नियमों का पालन करो विश्व की सबसे बड़ी शक्ती तुमारे पास होगी विश्व की सबसे बड़ी शक्ती तुमारे लिए काम करेगी पहले तो इनसान सुनेगा तो आश्चर करेगा या लगेगा थोड़ा ज्यादा ही बताया सबसे बड़ी शक्ती मेरे लिए काम करेगी मेरे तो काम होते ही नहीं आफिस का काम अटका हुआ है पलोड का काम अटका हुआ है पडोसी अटका रहा है काम ये काम मेरे अटके हुए है और सबसे बड़ी शक्ति मेरे लिए काम करेगी कैसे हो गाई यह ये कैसे संभव है मगर जब मार्क दर्शन देने वाला मिलता है गुरू का रोल ही यही है गुरू का अर्थ समझ लेना गुरू का अर्थ जो मन के परेके शित्र का ग्यान दे यानि हम जो हें वह ज्यान दे उसे गुरू कहा गया मन के शित्र का नहीं मन के शित्र में तो psychology है, physics है, maths है, chemistry है, geography है, history है ऐसे कई subjects है accounts करेगा, person economics करेगा यह तो मन के शित्र है सब ये सब सिखाने वाले शिक्षक है, सही है अगर इनको गुरू कहना है तो फिर मन के परे जो लेकर जाता है उसे कोई और शब्द देना पड़ेगा ताकि जब आप यह शब्द दोहराओ तो आपको वही अर्थ द्यान में आना चाहिए जो इस शब्द का अर्थ है क्योंकि गुरू का रोल बहुत बड़ा है कल्पना नहीं की जा सकती इतना बड़ा रोल है विश्व की सबसे बड़ी शक्ति आपके लिए काम करने लगेगी अगर हम गुरू को सुन पाए, पहचान पाए, आग्या का पालन कर पाए इतना बड़ा काम जब होने जा रहा है तो हम कैसे सुने, कितने ध्यान से सुने क्योंकि एक एक शब्द हमारी मानिताओं को तोड़ेगा एक एक शब्द हमारे पैटन्स को तोड़ेगा जो आदतें बढ़ गई है, उन आदतों को तोड़ेगा सफल जीवन क्या होता है असली सफलता क्या होती है जीवन का कुल मूल उदेश्य क्या है यह समझ में आने लगता है कोई समय था लोग गुरू के पास जाते थे अंतिम लक्ष पाने के लिए अंतिम सत्य पाने के लिए अपने आप से पूछना हमारी चाहत, हमारी प्यास कितनी है क्या आज की बातें सुनकर यह प्यास जग रही है तो हम आगे जा पाएंगे हमें सीखना है गुरू से सीखना है कि इश्वर के काम करने का तरीका क्या है कैसे इच्छाएं पूरी होती है कैसे कार्य होते है विश्व में इश्वर कब हमारे कार्य करता है कब हमारे कार्य नहीं करता इश्वर हमसे क्या चाहता है क्योंको गुरू पुल का काम करता है आपके बीच में और इश्वर के बीच में पुल का काम करता है ब्रिज का काम करता है वो आपको बताता है इश्वर तुम से क्या चाहता है क्या तुम वह कर रहे हो वह कर रहे हो तो तुम सफल हो सचमच जिसको सफल कहा जाए कुर्सी मिल गई, बंगला मिल गई, गाड़ी मिल गई वो सफलता नहीं है जो करने आये थे पृत्वी पर वह करने लगे तब सफल जिवन तो पुल है तो उस पुल का फायदा उठाना है मनोशरीर यंत्र माध्यम है मनोशरीर यंत्र यानि गुरू का शरील वो निमित है उसके द्वारा हमें प्रवेश करना है आगे जाना है रुक नहीं जाना है आगे जाना है सत्य में इस्थापित होने के लिए तो गुरु जी क्या बताएंगे कि इश्वर कैसे कारे करता है इस तरह कारे करता है तुम बीज डालते हो वह तुमें फसल देता है आप जानते हो न किसान होता है बीज डालता है जमीन में वो यह नहीं कहता पहले फसल आ जाए, फिर मैं बीज डालूँगा कोई किसान ऐसा कहता है नहीं पहले फसल आ जाए, उसमें से मैं बीज निकालूँगा वो मैं जमीन में डालूँगा दस पृतिशत बीज निकालूँगा वो मैं जमीन में डालूँगा कोई किसान ऐसा नहीं कहता, समझदार है इश्वर से इंसान क्या प्राथना करता क्या मांग करता है करता क्या है, मेरा ये काम हो जा में नारेल तोड़ूँगा मनते मांग कर आता ये नहीं कहता है कि मैं ये पहले करूँगा फेर तुम मेरा कार्य करना इनसान ये नहीं कहता मुझे दस हजार मिल जाए तो मैं उसमें से दस पृतिशत दान करूँगा इनसान क्या कहता मुझे पहले ये मिल जाए फिर मैं ये करूँगा उसने जाना ही नहीं ईश्वर के कार्य करने का तरीका जाना ही नहीं वह अंदेरे में ही रहा तो तेश्गरू क्या करते है वह बताते है कि इश्वर इस तरह कार्य करता है क्या तुम वह तरीका सीखने को तयार हो और अपनी सभी समस्याओं से बाहर आने को तयार हो क्योंकि जो भी समस्याओं है हमारी वो हमें दुख देने के लिए नहीं दी गई वो दी गई सिखाने के लिए वो दी गई इश्वर से कैसे संपर्क बनाना है ये बताने के लिए है वरना आप कभी नहीं कर पाते कैसे है वे लोग जिनके पास पैसा भी है नोकरी भी है सब है अब उनके साथ क्या हो रहा है अब वो इश्वर को कितना याद करते है सोच कर देखना एक इनसान है जिसको पैसा कम है नौकरी की तलाश कर रहा है थोड़ी तकलिफे है वह इश्वर के ज़्यादा नजदीक है या जिसके पास यह सब चीजे है वह इश्वर की जादा नज्दीक है कुन भाग्यवान है अगर पैसा नहीं है नौकरी नहीं है और इंसान उसे पाने के लिए इश्वर क्या चाहता है वह कार्य करने लग जाए तो वह भाग्यवान है वरना ये सब चीजें तो हमारे पास है मगर इस वज़े से हमने इश्वर को बुला दिया क्योंकि अब वही हमारा सोर्स बन गया वही हमारा स्रोत बन गया वही हमारा ट्रांस्मेटर बन गया वह नोकरी ही हमारा बॉस वह पैसा ही हमारा भगवान अब हम उसी की ही पूजा करने लगते हैं तो कितनी बड़ी गल्ती हो गई, तो यह मत सोचना, हमें तकलीफ है, समस्या है, तो हम भागयवान नहीं है, अगर इन समस्याओं को इश्वर की नस्दीक जाने के लिए इस्तमाल किया, इश्वर के काम करने के तरीक ही को जान गए, तो यही चीज आपके लिए भागयशाली साबित होगी, आप कहोगे अच्छा हुआ वे समस्याओं आई, जिस वज़े से मैंने इश्वर के काम करने का तरीका जाना, अच्छा ही समस्याओं आई है, यानि आप इश्वर क्या चाहता है मुझसे, अब मैंने वह किया, चमतकारिक ढंग से वह समस्या सुलज गई, अरे इस तरह इश्वर काम करता है क्या, फिर आगे समस्याओं आएगी तो अब मैं जान गया, अब मैं क्या करूंगा, अब मैं ये सीक्रेट जान गया, अब इश्वर के साथ कैसे काम करते हैं, क्यों पृत्वी पर बेजा है, यह मैं जान गया, तो वह आख़ी बागेशाली हो और वे महा भागेशाली जिनके पास पैसा भी है, जाब भी सब है और इश्वर को नहीं भूले, वो महा भागेशाली है, क्योंकि अब ये इन चीजों का इस्तमाल अभिव्यक्ति के लिए करेंगे, इश्वर की उच्चतम इच्छा पूरी करने के लिए करेंगे, तो हमें जा मरते वक्त जो सोचते हैं तुम पहले सोचो लोग जो मरते वक्त सोचते हैं तुम्हें पहले ही सोचना है गुरू आपको पहले ही सुचवाता है वो उधारन बताता है क्या उधारन बताता है कि देखो एक इनसान है मर रहा है सुख दुख के चक्कर में जीते जीते जब मौत ही शरीर की तो मरते वक्त यदि वो अपने आप से सवाल पूछे कि मैंने जीवन में बहुत दुग भोगे बहुत परिशान हुआ ये घटना होई तो परिशान हुआ अब क्या होगा मेरा नोकरी मिलेगी की नहीं मिलेगी ऐसी बहुत परिशानी आई दाज में तो नोकरी भी मिली क्यूंकि अभी मरते वक्त तो पूरी स्टोरी मालम है न क्यों सब हो चुका है मरते वक्त तो जो भी कहानी थी वो हो चुकी तो उससो तो सोच पाता है कि देखो मैं कितना तनाव लिया था नोकरी का कितना तनाव लिया था, शादी का, कितना तनाव लिया था, बच्चे का, कितना टेंशन लिया था, इसका, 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 क्या वाके उतना टेंशन लेने की जरूद थी क्या? क्या वो दुख भोगने की जरूद थी क्या? तो मर्तवत क्या एगा जवाब? उतना दुख भोगने की तो जरूरत नहीं थी. उतना दुख, आरे कहा इतना जरूरत नहीं थी? अज्ञान की वज़ेज में मालम नहीं था ना आगे क्या होने माला है? इसलिए मैं टेंशन लिरा था. अभी तो मर्तित मालूम पड़ा, क्या क्या स्टोरी थी? तो यह तो सोचा इंसान ने मरते वक्त. गुरू आपके जीवन में आया, तो क्या फरक पड़ा? अगर मरते वक्त आप यह सोचोगे तो. गुरू आपके जीवन में आया, यानि वो पहले ही सुचवाएगा. क्या आज जो तुम दुख मना रहे हो, क्या उस दुख मनाने की आवशकता है? अगर लगता है, तो क्या उतना मनाने की आवशकता है, जितना मना रहे हो? क्या उतना जुरुदार मनाने की आवशकता है, जितना मना रहे हो दुख? तो आप कहा है उतना दुख्य होने की जरूद नहीं और थोड़ा तो दुख्य होना चाहिए, ठीक है दूसरा इंसान है जो जिन्दगी पर आनंद में रहा, खुश रहा वो भी मर रहा है आप उससे भी वही सवाल है तुमने जीवन में जितना आनंद लिया क्या इससे ज़्यादा लिया जा सकता था क्या क्या इससे ज़्यादा लिया जा सकता था क्या तुम खुश हुए क्योंकि बहुत अच्छे ची घटना है जीवन में चल रही थी तो बहुत आनंद जीवन जिये मरत्यवत पूछो क्या उतना आनन लिया जितना संभावना थी जितना लेना चाहिए था क्या उतना आनन लिया तो पसंद कहए उतना नहीं लिया बबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब उतना नहीं हुए जितना होना चाहिए था। तो दोनों तरह के लोग क्या कहते है। दुखी भी क्या कह रहा है। खुश भी क्या कह रहा है। दोनों ने पूरी संभावना नहीं खोली। दोनों ने गल्दी की। गुरु बताते है कि तुमने आनंद प्राप्त किया है या तुम दुख भोग रहे हो, तो अब अपने आप से सवाल पूछो, सवाल पुछवाना गुरु का काम होता है, आप को ही सवाल पूछने के लिए अपने आप से कहा जाता है, फिर सवाल पूछ पूछ कर आप अंदर जानने लग जाते हो और फिर doubts हमारे आनंद को रोक नहीं सकते हैं दुख हमें परेशान नहीं कर सकता क्योंकि अब हम असली अर्थ जानने लग गए तो गुरू का रोल है आपको ये सब बाते बताना और इश्वर के कार्य करने का तरीका बताना कि तुम बीज डालोगे विश्वास बीज डालोगे तो तुमे मिलने वाला है वह चमतकार जो तुमारी जरूरत है आज जिस अवस्था में तुम हो वहां पर तुमें एक चमतकार की अवशक्ता है जो तुमें उस समस्या से बाहर निकालेगा मगर वो चमतकार तुम्हारे जीवन में आए उसके पहले तुम्हें कुछ देना पड़ेगा तुम्हें देना है विश्वास बीज गुरु का अर्थे क्या है जो अंधेरे को प्रकाश के द्वारा गायब करता है तो ये प्रकाश आजाए ये तरीका सामने आजाए फिर आप समझ के साथ प्रातना करोगे और प्रातना एक विश्वास बीज बनेगी प्रातना एक विश्वास बीज बनेगी वो भी बीज है अगर सही डंग से तुम्हारी बेष्ट प्रातना तुम करते हो तो वह विश्वास बीज है और विश्वास बीज डालते ही अगला कार्य शुरू होता है विश्वास बीज आने से पहले इंसान कृपा बीज डालता है कृपा बीज क्या है? कृपा बीज है वह बीज जिससे कृपा शुरू होती है यानि गुरू हमारे जीवन में आते है, लोगों का प्रिशन होता है, सही गुरू को कैसे पहचान है, पहचान में नहीं सकते तुम, सही गुरू को कैसे पहचान है, तुम पहचान में नहीं सकते, तुम सिर्फ किर्पा बीज डालो तुम सिर्फ किर्पा बीज डालो यानि प्राथना करो इश्वर से रोज सही गुरू मुझे प्रदाहन करो इश्वर को खाली यही प्राथना करो कहे इश्वर मुझे मेरा सही गुरू जो मेरे लिए बना है वो मुझे मिले, मैं तयार हूँ उसे ग्रहन करने के लिए, उसे अपने जीवन में लाने के लिए. सिर्फ ये प्रात्ना करो, ये आपको सोचने का नहीं है, पता नहीं, ये मेरे गुरु है के वो है? सही टंग से, सही टाइम पर आपके जीवन में गुरु प्रवेश करेंगे, आपको इसकी जिंदा नहीं करनी है, आपको सिर्फ किर्पा बीज डालना है, इश्वर उस पर काम करेगा, बीज डालना सिर्फ आपको है, तो पहला काम, यानि किर्पा बीज डालना, तो उससे फिर सही गुरू आएंगे, सही गुरू आएंगे तो ये सब बताएंगे, बताएंगे तो फिर आब वो काम शुरू करोगे, क्या काम शुरू करोगे जीवन देने के बाद multiply करके कई गुना बढ़ा कर वापस देता है इश्वर के काम करने का ये तरीका है, अच्छा ये अगर तरीका है तो मैं अब वह गलती नहीं करूंगा, जो सब करते है आता है तो cable से ही, आता है तो channel से ही आता है तो null से, water tank तो उपर है, चत पर पर आएगा तो null से तो null को इश्वर नहीं मान लेना है समझ जाना है, वो तो टाकी से आया है, उदर था ऐसली आया, उदर नहीं होता तो नहीं आता, तो हमने क्या बीज डाला कि उदर पानी तयार हुआ, हमने ऐसा कौन सा बीज डाला, विश्वास, बीज, विश्वास शब्द क्यों आता है, क्योंकि यह विश्व की सबसे बड़ vibration है, विश्वास की शक्ती, किसी भी मंदर में, किसी भी जरने पर, किसी भी पहाडी पर, लोगों की मनते पूरी होती है, विश्वास की शक्ती से, जो लोग विश्वास का बीज डाल पाते है, उनके कारिय होने लगते है, और कैसे बढ़िया डंग से हो, जब ग्यान हमारे जीवन में उतरता है, जो साधन है, उसको स्रोत नहीं समझना, ये गलती सभी को समझ में आ गई, हमें बीज डालना है, कहां डालना है, इश्वर ही हमारा इश्वर हो, इश्वर ही हमारा इश्वर हो, सोर्स ही हमारा सोर्सोग यही कहना है कि God is my total supply, God is my total supply. मेरी रसद वहां से ही आती है, आमदनी जो भी है, आमदनी वहीं से आती है, और कहीं से नहीं आती है, यह तो बीच में कुछ लोगों को इस्तमाल किया जाएगा, बीच में कुछ लोग निमित बनेंगे, उनके द्वारा मेरे पास पहुंचती है चीज, मर वहीं से आ रही है, और अगर मैं कुछ दे रहा हूँ, तो वहीं डाल रहा हूँ, उसी जमीन में डाल रहा हूँ, उससे बड़िया जमीन और कोई नहीं, उसी जमीन में डाल रहा क्या धर शार गॉना कर दें आर के उसको हजार गुनात बढ़ा कर दे और इशर चाहता है शाहता है तzahl कुछ बीज डालो इतना तो विश्वास रख पा क्ई पाऊ पाने से पहले कुछ दे पाऊ इसलिए उसको कहा विश्वास बीज आपके पास ही थोड़े पैसे हो और आपको कोई कहे का अभी तुम विश्वास बीज डालो बोले और कम हो जाएंगे और कम हो जाएंगे मर इश्वर कहेगा मैं काम कर पाऊंगा उसके बाद ही उसके पहले काम में नहीं करपाऊंगा क्योंकि ये नियम बनाया गया है कुछ तो तुम डालो और वेट करो और इश्वर को क्या पसंद है? विश्वास उसे बहुत पसंद है अगर इश्वर को विश्वास पसंद है तो रोनी सूरत बिलकुल पसंद नहीं कौन रोता है? जिसका बोलते हैं आपको हम ये चीज़ लेकर देंगे मैंने बढ़ता है मुझे नहीं लगता तुम लेकर दोगे रोते रहता है विश्वास उनहीं है विश्वास नहीं होता है कि मुझे भी मिलेगा उसको विश्वास नहीं होता तो इश्वर को तब बहुत अच्छा लगता है कि इनसान के पास इचनी समस्या है मुसिबते हैं फिर भी वो विश्वास रख रहा है ये इश्वर को बहुत पसंद आता है और उसके पास कम है फिर भी डाल रहा है बीज फिर भी डाल रहा है तो आप बहुत बड़ा चमतकार हो सकता है राइट टाइम पर होगा जब देखोगे situation अभी कुछ समझ भी नहीं आ रहा है आप राइट एक moment आता है जब आप बहुत रहे काम हो गया काम अटका हुआ अब इससे लेट हुआ तो सब गड़ बड़ा मगर उस last moment पर चमतकार होता है आप बोलते हैं कैसे क्या हो गया ये एन moment पर ये काम हो गया तो इश्वर के काम करने का तरीका समझो इस तरह क्यों किया जाता है मजा तो भी आता है क्योंकि उसमें वो मजबूत बनता है क्योंकि इधर डाउटर आता है इधर विश्वास, इधर डाउटर, इधर विश्वास दोनों की युद्ध चल रही और काम होगा नहीं होगा, होगा नहीं होगा बहुत परिशानी है क्योंकि यही पिरिड आपको इश्वर के नजदीक लेकर जाता है जिनके जीवन में ऐसा पिरेट नहीं है वो इश्वर से दूर होते जाते गल्ती होते जाती है जिसने जाब दिया वही सोर्स बन जाता है उनका तो यह गल्ती नहोँ समझो कि इश्वर क्या पसंद करता है आज आपने एक बीज डाला जमीन में दूसरे दिन दूसरा डाला तीसरे दिन तीसरा डाला हर दिन एक एक बीज डालते कि एक बीज को बाहर आने में समझो एक महना लगता है तीस दिन तो जब एकतिसवा दिन आएगा तो पहला बीज बाहर आएगा जमीन से पोदा एकतिसवे दिन से शुरू हो गया फिर 32 दिन क्या होगा दूसरा पोदा बार आया 33 दिन क्या होगा थीसरा बार आप तो बोला कि लाई नी लग देई आप डेली चमतकार शुरू हो गए तो आप भी ये चाहते हो के मेरे जीवन में वैसा हो के आज अर ये हो गए, आज ये काम होगा आज ऐसे चमतकार आप देखना चाहते तो ये बीज पहले डाला जाता है और उसको बनने कर देना है ये जारी रखना है तो कुछ उदारन उसे समझा आपको भी किर्पा क्लब जोईन करनी है किर्पा क्लब क्या कहती है कि कर्पा है जीवन में इंसान का जनम मिलना एक कर्पा है और उसमें सत्य की प्यास लगे इस्वर के साथ काम करना सीखे तो ये दूसरी कर्पा हो गई गुरू मिल जाए यानि कि कर्पा बीज डाल पाए तो ये तीसरी कर्पा हो गई गुरू मिल जा और उस पर विश्वास जग जाए चोथी कृपा हो गया और गुरू कृपा हो जाए उसको पांचवी कृपा कहा गया कृपा कलब जोइन करना है यानि हम विश्वास बीज डालना सीख जाएं और कृपाओं को बरसने दे कई गुना बढ़कर लोटकर जब आएगा तो आपको पता चलेगा कि कितना बड़ा आनंद हो सकता है सरश्री द्वारा दिया गया यह संदेश टेज ग्यान का केवल परिचय मात्र है टेज ग्यान नहीं टेज ग्यान सर्श्री महा आस्मानी परमग्यान शिविर में प्रदान करते हैं. इसका असली आनंद आप शिविर में भाग लेकर ले सकते हैं. इस विशय को और अधिक विस्तार से समझने के लिए आप इन पुस्तकों का भी लाभ ले सकते हैं. इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें और साथ ही हैपी थौट्स चैनल को सब्सक्राइब करें. इस संदेश के बारे में अपने विचार, अभिपराए ज़रूर शेयर करें या आप हमें मेल भी कर सकते हैं. हमारा इमेल आईडी है mail at the rate tijian.com